तो देखो फेराडे का पहला नियम, फेराडे का प्रथम नियम। फेराडे ने क्या बात बताई कि जैसे मान लो कोई भी सेल है, ये रहा कोई सेल, इसमें कोई एक एनोड है और एक कैथोड है। ये एनोड है और ये कैथोड है। ये भी मान लो कि कॉपर का बना हुआ है, ये भी कॉपर का बना हुआ है। कोई भी बाहर सेल से जोड़ दिया गया है। इस प्रकार से विद्युत धारा प्रवाहित की गई तो एनोड पर ऑक्सीकरण हुआ, कैथोड पर अपचयन हुआ है, एनोड की धातु कैथोड पर जमा होने लग गई। मान लो कि ये जमा हो गई, डब्लू ग्राम धातु जमा हो गई। जमा धातु की मात्रा कितनी है? ये डब्लू ग्राम धातु जमा हो गई। इस डब्लू ग्राम को बताने के लिए फेराडे ने नियम दिया था। तो फेराडे के अनुसार कैथोड पर जमा पदार्थ की मात्रा प्रवाहित आवेश के सीधे समानुपाती होती है। तो देखो फेराडे क्या कह रहा है, फेराडे के अनुसार कैथोड पर जमा पदार्थ की मात्रा मात्रा किसके समानुपाती है? प्रवाहित आवेश क्यू के समानुपाती होती है। कैथोड पर जमा पदार्थ की मात्रा प्रवाहित आवेश के समानुपाती होती है। तो W समानुपाती क्या है? Q है। समानुपाती का निशान जब जब हटाया जाता है तब तब एक नियतांक लगाया जाता है। तो यहां पर जो नियतांक लगाया जाता है वो क्या होगा? Z। अब ये Z क्या चीज है? Z है विद्युत रासायनिक तुल्यांक है। ये जेड क्या है? विद्युत रासायनिक तुल्यांक है। तो W बराबर जेड क्यू, और जेड का मान होता है ना, वो होता है तुल्यांकी बार में छियानवे हजार चार सौ सतासी का भाग देने पर प्राप्त होता है। जेड विद्युत रासायनिक तुल्यांक है। इसको बताने के लिए क्या किया जाता है कि तुल्यांकी बार में छियानवे हजार चार सौ सतासी का भाग दीजिए, तब आएगा जेड का मान। तो ये मान इसके अंदर रख दिया जाए तो डब्लू ग्राम है वो समानुपाती क्यू और समानुपाती का निशान है जेड क्यू, और जेड का मान ये पॉइंट छियानवे हजार चार सौ सतासी रख दे तो मान ये आ जाएगा ई अपॉन छियानवे हजार चार सौ सतासी क्यू। क्यू बराबर क्या होता है? आई बराबर होता है क्यू बाई टी। धारा बराबर क्या होता है? आवेश अपॉन समय। धारा बराबर आवेश अपॉन समय होता है, यानी कि आवेश प्रवाह की दर को ही धारा कहा जाता है। आवेश प्रवाह की दर को ही धारा कहा जाता है। तो आई बराबर क्यू बटे टी, तो क्यू की जगह क्या लिख सकते हैं अपने? I T. Q की जगह I T लिख देंगे तो डब्ल्यू ग्राम बराबर क्या हो जाएगा? ई I T upon छियानवे हजार चार सौ सतासी। तो क्या जाएगा? ई I T upon छियानवे हजार चार सौ सतासी डब्ल्यू ग्राम। तो इसे क्या कहा जाता है? फेराडे का प्रथम नियम कहा जाता है। तो ध्यान में आया कि कोई भी विद्युत अपघटनी सेल है उसमें क्यू आवेश प्रवाहित कर दिया जाए तो जो प्रवाहित आवेश है वो कैथोड पर जो जमा पदार्थ की मात्रा है वो प्रवाहित आवेश के समानुपाती होती है, और समानुपाती का निशान हटाया जाता है तो जेड लगाती है। जेड का मान ये पॉइंट छियानवे हजार चार सौ सतासी होता है। तो कैथोड पर कितना पदार्थ जमा होगा इसको फेराडे के नियम से ज्ञात किया जा सकता है। और जेड क्या है? जेड एक विद्युत रासायनिक तुल्यांक है। अब देखो एक फेराडे क्या होता है? फेराडे आवेश का मात्रक होता है। एक फेराडे कितने के बराबर होता है इस बात को समझो। अपने ऐसे कह दें एक फेराडे, फेराडे आवेश का सबसे बड़ा मात्रक होता है। एक फेराडे क्या होता है? एक मोल इलेक्ट्रॉनों पर उपस्थित कुल आवेश है, एक मोल इलेक्ट्रॉन पर उपस्थित कुल आवेश को एक फेराडे कहा जाता है। एक मोल इलेक्ट्रॉनों पर उपस्थित कुल आवेश को एक फेराडे कहा जाता है। तो एक मोल में इलेक्ट्रॉनों की टोटल संख्या होती है वो अपने ऐसे कहें एक मोल में संख्या होती है, कोई भी संख्या हो चाहे वो होती है six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। जैसे आपको कह दिया जाए कि एक मोल इलेक्ट्रॉन है तो आप कहोगे कि आपके पास कितने इलेक्ट्रॉन है, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। जैसे आपको कह दे मेरे पास एक मोल बॉल है तो आपके पास कितनी बॉल है, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। कोई कह दे मेरे पास एक मोल पेन है तो six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। तो ये मोल के अंदर होती है, तो एक मोल में संख्या इतनी होती है। अपने ऐसे कह दें कि एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना होता है, तो आप सभी जानते हो एक इलेक्-, एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है वो one point six into ten की पावर नाइनटीन होता है, और ये मात्रक होता है कूलाम में। एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश है one point six into ten की पावर नाइनटीन कूलाम होता है। तो एक इलेक्ट्रॉन पर इतना आवेश होता है, तो बताओ दो इलेक्ट्रॉनों पर कितना होगा? एक इलेक्ट्रॉन पर इतना है तो दो इलेक्ट्रॉन पर निकालना हो तो दो से गुणा कर दो, तीन इलेक्ट्रॉन पर निकालना है तो तीन से गुणा कर दो। और इतने इलेक्ट्रॉन है, एक मोल है, एक मोल का मतलब इतने इलेक्ट्रॉन है, इतने मोल इलेक्-, इतने इलेक्ट्रॉनों पर यानी कि एक मोल में इतनी संख्या होती है, तो इतने इलेक्ट्रॉन पर आवेश निकालना होता है इतने से गुणा कर दो, यानी कि एक मोल इलेक्ट्रॉन यानी कि six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री इलेक्ट्रॉनों पर आवेश कितना है, पर आवेश कितना है भाई, तो कैसे बताओगे? एक इलेक्ट्रॉन पर तो one point six into ten की पावर नाइनटीन है, और टोटल इलेक्ट्रॉनों की संख्या six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री है। तो इसका जो गुणा किया जाता है तो जो डाटा आता है वो क्या आता है, वन पॉइंट सिक्स को सिक्स पॉइंट जीरो टू और ये करोगे तो ये आएगा छियानवे हजार चार सौ सतासी कूलाम। तो ये इसी को ही क्या कहा जाता है, एक फेराडे कहा जाता है। तो एक फेराडे आवेश में छियानवे हजार चार सौ सतासी कूलाम होता है। एक फेराडे आवेश में छियानवे हजार चार सौ सतासी कूलाम होता है।